सरकार लाई है विद्यार्थियों के लिए डिजिटल library. बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए bihar sarkaar है सदा अग्रसर और तैयार।
कक्षा 1 से कक्षा 12 तक के सभी पाठ्य पुस्तक पूरक सामग्री एवं वीडियो अब शिक्षा विभाग bihar sarkaar द्वारा विकसित पोर्टल पर है उपलब्ध।
अध्ययन सामग्री देखने के लिए bepclots.bihar.gov.in पर विजिट करें अथवा एंड्रॉयड मोबाइल पर गूगल playstore से e-lots ऐप डाउनलोड करें।
शिक्षकों, अभिभावकों एवं बच्चों से अनुरोध है कि इस ई library का अधिक से अधिक लाभ उठाएं और अपनी पढ़ाई जारी रखें।
छठी से 10वीं कक्षा के विद्यार्थी ध्यान से सुने, खास आपके लिए हैं इंस्पायर अवार्ड्स मानक।
DST और NIF द्वारा हर साल हो रहे इंस्पायर अवार्ड्स मानक के पहले राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता हैं।
विजेता आप भी हो सकते हैं। इसलिए किसी भी क्षेत्र में साइंस और टेक्नोलॉजी पर आधारित अपने इनोवेटिव आइडियाज के साथ तैयार हो जाइए। जानते हैं ना, आप में से 1 लाख स्टूडेंट्स को 10-10 हजार रुपए मिलेंगे अपने आइडियाज को प्रोटोटाइप बनाने के लिए। उसके बाद दुनिया सराहेगी आपका हुनर जब पहुंचेगा आपका आइडिया लोगों तक प्रोडक्ट के रूप में। तो अपने ओरिजिनल इनोवेटिव आइडियाज को स्कूल में जमा करें। बेस्ट आइडियाज आगे बढ़ाए जाएंगे ऑफिशियल वेबसाइट पर। और हाँ, जल्दी आज ही जमा करें। So good luck with Inspire Awards Manak.
डर से नहीं तैयारी से आगे कदम बढ़ाना है। रुकी जिंदगी में चहल पहल वापस फिर से लाना है। धोकर हाथ पहन कर मास्क सुरक्षित जीवन चलाना है, सुरक्षित जीवन चलाना है। डर कर नहीं तैयारी से आगे कदम बढ़ाना है। डर कर नहीं तैयारी से आगे कदम बढ़ाना है। रखेंगे 2 गज की दूरी, सबको पौष्टिक आहार खिलाएंगे, बच्चों और बूढ़ों का करेंगे ख्याल, रोगी नहीं रोग से लड़ कोरोना को हराएंगे।
स्वास्थ्य केंद्र फिर से खुल गए, जिनका लाभ उठाना है।
रुकी जिंदगी में चहल पहल वापस फिर से लाना है। धोकर हाथ पहन कर मास्क, सुरक्षित जीवन चलाना है, सुरक्षित जीवन चलाना है। डर कर नहीं तैयारी से आगे कदम बढ़ाना है। डर कर नहीं तैयारी से आगे कदम बढ़ाना है।
टीकाकरण की शुरुआत हो गई है, पर पहले की तरह हमें मास्क लगाना और 2 गज की दूरी बनाए रखना अभी भी जरूरी है। स्वास्थ्य विभाग और सूचना एवं जनसंपर्क विभाग, bihar sarkaar द्वारा जनहित में जारी।
जीतेगा bihar.
मिलकर नई दुनिया, मिलकर बनाए हम नई दुनिया, मिलकर जीत ले हम सारी दुनिया। बीज हमें आज बोने दो, रोज उसे थोड़ा बढ़ने दो, छू लेंगे आकाश हम, मन के विचार हकीकत बने, सिद्धि फल से आनंद देंगे, कोशिश कर बढ़े, सोच बुलंद करे।
नमस्ते छात्रों, आप सबको देखकर अच्छा लगा। आइए आज के सत्र की शुरुआत हम एक परिस्थिति से करें। आप एक बस में बैठे हैं जो दिल्ली से जयपुर जा रही है। अगले स्टेशन पर एक व्यक्ति बस में चढ़ता है और आपके पास वाली सीट पर बैठ जाता है। आप दोनों इस तरह बातें करने लगते हैं जैसे पुराने दोस्त हो। फिर आप दोनों को नींद आ जाती है। कुछ देर बाद आपकी नींद उड़ती है। आप देखते हैं कि आपके पास बैठा यात्री आपसे कुछ कहे बिना बस से उतर जाता है। आप इस सोच में पड़ जाते हैं कि इतनी सारी बातें करने के बाद वो आपसे अलविदा कहे बिना कैसे जा सकता है। आप सफर के दौरान इसी बारे में सोचते रहते हैं। क्या उस यात्री और आपके बीच के रिश्ते को मित्रता कहा जा सकता है? इसे मित्रता नहीं कह सकते, है ना? उसे हम सहयात्री कह सकते हैं।
क्या आपको कभी ऐसा अनुभव हुआ है? क्या आप दूसरों को इसके बारे में बताना चाहेंगे? अपने अनुभव के बारे में बताने के लिए धन्यवाद। हम हर रोज कई लोगों से मिलते हैं। हम उसमें से कुछ लोगों से बात करते हैं। रास्ता पूछने के लिए हम कुछ लोगों से मदद भी मांगते हैं। इन कुछ पल के रिश्तों को हम मित्रता नहीं कह सकते। हम इन्हें ज्यादा से ज्यादा अपना परिचित मान सकते हैं। तो फिर मित्रता क्या होती है? मित्रता का मतलब है सुख और दुख में एक दूसरे का साथ देना। मैं दोहराता हूं, मित्रता का मतलब है सुख और दुख में एक दूसरे का साथ देना। इस सत्र में हम मित्रता के बारे में कुछ और बातें जानेंगे। अब आपके लिए एक प्रश्न है। आपके पास एक अच्छा बीज है। आप उस बीज से एक पेड़ उगाना चाहते हैं। इस चाह को पूरा करने के लिए आप क्या करेंगे? धन्यवाद। क्या अब हम इसकी तुलना मित्रता से करें? जिस तरह बीज मिट्टी में समा जाता है, उसी तरह मित्रता हमारे दिल में जगह बना लेती है। पानी की तुलना ध्यान और परवाह से की जा सकती है। जिस तरह पेड़ को खाद की जरूरत होती है, उसी तरह मित्रता में मित्रों को एक दूसरे की जरूरत होती है। पेड़ पौधों को गाय बकरी से दूर रखना पड़ता है और मित्रता को अनावश्यक आलोचना से, पौधों को कीड़ों से बचाना पड़ता है और मित्रता को झगड़े से। पेड़ को हरा भरा रखने के लिए उसका ध्यान रखना पड़ता है। इसी तरह हर मित्रता को हरा भरा रखने के लिए विश्वास बनाए रखना पड़ता है। पेड़ की जड़ें जमीन में फैल जाती हैं और उसकी शाखाएं आसमान चूमने लगती हैं। उसी तरह समय के साथ मित्रता भी इतनी गहरी हो जाती है कि वह हर परिस्थिति का सामना कर पाती है। क्या हम इसे एक गीत की तरह गाएं?
समय के बंधन से ऊपर बरगद की तरह फैली हुई, प्रेम ही जिसका आधार हो, ऐसी मित्रता तुम निभाना। समय के बंधन से ऊपर बरगद की तरह फैली हुई, प्रेम ही जिसका आधार हो, ऐसी मित्रता तुम निभाना। मैत्री के बीज अंकुरित हो, अंकुरित हो के कपले चमके, स्नेह के जल से सिंचन करके ध्यान से उसका जतन करो। मैत्री के बीज अंकुरित हो, अंकुरित हो के कपले चमके, स्नेह के जल से सिंचन करके ध्यान से उसका जतन करो। समय के बंधन से ऊपर बरगद की तरह फैली हुई, प्रेम ही जिसका आधार हो, ऐसी मित्रता तुम निभाना। मैत्री का पौधा उगता है, पौधे से पेड़ बनता है, प्रेम की उसमें डालो खाद, ध्यान से उसका जतन करो। मैत्री का पौधा उगता है, पौधे से पेड़ बनता है, प्रेम की उसमें डालो खाद, ध्यान से उसका जतन करो। समय के बंधन से ऊपर बरगद की तरह फैली हुई, प्रेम ही जिसका आधार हो, ऐसी मित्रता तुम निभाना। मित्रता है वृक्ष समान, प्रेम से वह परिपूर्ण बने, विश्वास का उसे रक्षण देकर ध्यान से उसका जतन करो। मित्रता है वृक्ष समान, प्रेम से वह परिपूर्ण बने, विश्वास का उसे रक्षण देकर ध्यान से उसका जतन करो। समय के बंधन से ऊपर बरगद की तरह फैली हुई, प्रेम ही जिसका आधार हो, ऐसी मित्रता तुम निभाना।
धन्यवाद। हम किसी कांच की वस्तु को बहुत संभाल कर पकड़ते हैं। इसी तरह मित्रता को भी ध्यान से संभालना पड़ता है। एक टूटा हुआ फूलदान फिर से जोड़ा जाए तो पहले जितना सुंदर नहीं दिखता। उसी तरह मित्रता में तनाव आ जाए तो उसे दूर किया जा सकता है, पर उसका असर हमेशा महसूस होता है।
मित्रता को आगे बढ़ाने के लिए हमारे ध्यान और समझदारी की जरूरत होती है। इससे मित्रता गहरी और मजबूत होती है। मित्रता की देखभाल करने के लिए किन गुणों की जरूरत होती है? आइए एक एक करके उन गुणों के बारे में बात करें। पहले एक परिस्थिति पर ध्यान दीजिए। शीला और विमला अच्छे मित्र हैं। शीला 2 दिनों तक स्कूल नहीं आई। जब विमला उसके घर पर गई तो उसने देखा कि शीला बीमार है। विमला ने चिंता जताते हुए शीला से कहा कि वो ठीक से दवा ले। स्कूल खत्म होने के बाद वह रोज शीला से मिलने जाने लगी और उसे स्कूल की बातें बताने लगी। वो शीला के लिए उसकी नोटबुक में सारे पाठ भी लिखने लगी। क्या आप में से कोई भी 2 छात्र इस दृश्य का अभिनय करके दिखा सकते हैं? धन्यवाद, आपने बहुत अच्छी तरह किया। हमने विमला के व्यवहार से क्या सीखा? हमने देखा कि विमला सच्चे मन से शीला की परवाह करती है। वो जानती है कि शीला को किस चीज की जरूरत है। वो शीला का ध्यान रखती है और उसके साथ समय बिताती है ताकि उसे अकेलापन ना लगे। वो पढ़ाई में भी उसकी मदद करती है। अपने मित्र की जरूरतों का ध्यान रखना एक सच्चे मित्र का अहम लक्षण है। मित्रता के लक्षण: एक दूसरे के साथ समय बिताना, एक दूसरे की सच्ची परवाह करना। मित्रता में हम अपने मित्रों की मदद करते हैं। उस मित्रता को आगे बढ़ाने के लिए हमें क्या क्या करना चाहिए? आइए एक और उदाहरण पर नजर डालें। किशोर की आदत है कि वो हमेशा नाखून चबाता रहता है। इस आदत से उसके कई दोस्त परेशान हैं। उदाहरण के लिए, जब कोई उसे पानी लाने को कहता है तो वह अपने हाथ धोना भूल जाता है। जावेद ने उसे कई बार कहा कि वो इस आदत को छोड़ दे, पर किशोर ऐसा नहीं कर पाया। अगर आप जावेद होते तो आप क्या करते? आप चिल्ला कर कहते, मेरे सामने अपने नाखून चबाना बंद करो, बहुत बुरा लगता है। आप धैर्य से काम लेते और इसे इस आदत के नुकसानों के बारे में बताते। आप उसे यह आदत छोड़ने के लिए मनाते। आप दूसरों के सामने किशोर का मजाक उड़ाते।
किशोर पर चिल्लाना या दूसरों के सामने उसका मजाक उड़ाना उचित नहीं है। इससे उसको ठेस पहुंच सकती है। एक अच्छा दोस्त वो होता है जो धैर्य से काम ले और उसे यह बताए कि नाखून चबाने से किस तरह की हानि पहुंच सकती है। मित्र की बुरी आदत की वजह से उस पर नाराज होना एक अच्छे दोस्त की निशानी नहीं है। अपने मित्र को बुरी आदतों से छुटकारा दिलाना सच्चे मित्र की निशानी है। मित्रता के लक्षण: बुरी आदतों से होने वाले नुकसान के बारे में बताना और बुरी आदत से छुटकारा पाने में मदद करना। हम मित्रता को आगे बढ़ाने के लिए और क्या कर सकते हैं, आइए पता लगाते हैं। आइए एक और परिस्थिति पर ध्यान दें। कला और नसीम एनसीसी के एक कैंप में जा रही हैं। कला के पास दो चादर हैं। गर्मी का मौसम है और यह सोचकर नसीम एक भी चादर नहीं लाई। उन्हें एक स्कूल में ठहराया गया। सोने के लिए सबको एक दरी दी गई। रात को मच्छर आने लगे। जब कला ने मच्छरों से बचने के लिए अपनी चादर ओढ़ी, तब उसने एक चादर नसीम को भी दी। चादर ओढ़ने के बाद नसीम को अच्छी नींद आई। क्या कोई भी दो छात्र स्वेच्छा से यहां आकर इस परिस्थिति का अभिनय करके दिखा सकते हैं? बहुत बढ़िया किया, धन्यवाद। अगर कला स्वार्थी होती तो वो एक चादर दरी पर बिछा लेती और एक चादर ओढ़ लेती, पर उसने देखा कि चादर के बिना नसीम को सोने में तकलीफ हो रही थी, इसलिए कला ने अपनी मर्जी से एक चादर नसीम को दे दी। अपनी चीज दूसरों के साथ बांटने से मित्रता बढ़ती है। मित्रता के लक्षण: जरूरत पूरी करना, एक दूसरे के साथ चीजें बांटना।
अब इस परिस्थिति पर नजर डालें। अमरजीत और थॉमस अच्छे मित्र हैं। अमरजीत अपने विचार, भावनाएं और परेशानियां केवल थॉमस को बताता है। एक दिन अमरजीत के भाई की नौकरी चली जाती है और वह यह बात थॉमस को बताता है। अगले दिन अमरजीत की कक्षा का एक लड़का अमरजीत से कहता है, मैंने सुना कि तुम्हारे भाई की नौकरी चली गई है, क्या यह बात सत्य है? अमरजीत सोच में पड़ जाता है कि उसे यह बात कैसे पता चली। उसने तो इसके बारे में थॉमस के अलावा किसी को नहीं बताया था। उसे बुरा लगता है कि थॉमस ने ऐसी व्यक्तिगत बात दूसरों को बताई। क्या थॉमस को यह बात दूसरों को बतानी चाहिए थी? थॉमस ने जो किया वो गलत है या सही, और क्यों? बिल्कुल सही। थॉमस ने जो किया वो गलत था। अमरजीत ने सारी बातें थॉमस को बताई क्योंकि उसे उम्मीद थी कि वो दूसरों को इसके बारे में नहीं बताएगा, पर थॉमस ने उसका विश्वास तोड़ दिया। इस वजह से उनकी मित्रता में कड़वाहट आ गई। विश्वास बनाए रखना भी मित्रता का एक महत्वपूर्ण लक्षण है। विश्वास बनाए रखना। आइए इस उदाहरण के द्वारा हम मित्रता के बारे में कुछ और जानें। राजेश और हरभजन मित्र हैं। उन्होंने साथ बैठकर गणित की परीक्षा की तैयारी की। उन्होंने एक दूसरे को विषय से संबंधित अलग अलग चीजों के बारे में सिखाया। परीक्षा खत्म होने के बाद जब पर्चे मिले तो राजेश को 100% अंक मिले, जबकि हरभजन को केवल 88%। अब हरभजन को क्या करना चाहिए? राजेश को दोषी ठहराना चाहिए क्योंकि उसने कुछ चीजें ठीक से नहीं समझाई थी। जब तक वो खुद 100% अंक नहीं ले आता, उसे राजेश से बात नहीं करनी चाहिए। राजेश को बधाई देनी चाहिए और खुद की गलतियों पर ध्यान देना चाहिए ताकि आगे से ऐसा ना हो। अगर आपके मित्र को 100% अंक मिले तो उसे बधाई देनी चाहिए।
नमस्कार। आप शिक्षकों द्वारा दी गई अच्छी शिक्षा से आज लाखों विद्यार्थी इनोवेशंस कर रहे हैं। उन सभी को इंस्पायर अवार्ड्स मानक में हिस्सा लेने प्रोत्साहित कीजिए। करना है इतना कि आपके विद्यालय के छठी से 10वीं कक्षा के छात्र और छात्राएं साइंस और टेक्नोलॉजी पर आधारित अपने इनोवेटिव आइडियाज आपके पास जमा करें, ताकि वो DST और NIF द्वारा आयोजित इंस्पायर अवार्ड्स मानक प्रतियोगिता में हिस्सा ले सकें। 1 लाख छात्रों को 10-10 हजार रुपए मिलेंगे अपने आइडियाज को प्रोटोटाइप्स बनाने के लिए। फिर छात्र डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और नेशनल लेवल पर अपने इनोवेशंस को दिखाएंगे, फिर प्राइजेस और सम्मान पाएंगे। तो आज ही अपने स्टूडेंट्स को हिस्सा दिलवाएं इंस्पायर अवार्ड्स मानक में।
अपनी गलती की वजह से मित्र को दोषी ठहराना और उससे बात न करना अनुचित होता और बचकाना लगता है। खुद की नाकामयाबी को स्वीकार करना सीखना चाहिए। मित्र को सफलता मिले तो उनकी प्रशंसा करनी चाहिए। यही सच्ची मित्रता की निशानी है। मित्रता के लक्षण। मित्रों को सफलता मिले तो उनकी प्रशंसा करना, अपनी नाकामयाबी को समझदारी से स्वीकार करना।
अब एक और परिस्थिति, गणित में 100% अंक मिलने के बाद कुछ दोस्त राजेश से यह कहते हैं कि उसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। वे उसे कहते हैं कि हरभजन तो उसके जितने अंक पाने की सोच भी नहीं सकता। इस समय राजेश को हरभजन से क्या कहना चाहिए? अरे तुम्हें तो 88% अंक इसलिए मिले क्योंकि तुमने मेरे साथ बैठ के पढ़ाई की थी। अगर तुम कम गलतियां करते तो तुम्हें भी आसानी से 100% अंक मिल जाते। चाहे कितनी भी कोशिश कर लो, पर तुम सपने में भी इतने अंक प्राप्त नहीं कर पाओगे। हरभजन के अंकों के लिए खुद को श्रेय देना उचित नहीं है। उसे यह भी नहीं कहना चाहिए कि वो कभी इतने अंक प्राप्त नहीं कर सकता। ये दोनों बातें अच्छी मित्रता की निशानी नहीं है। ऐसा कहने से हरभजन का और उसके द्वारा किए गए प्रयास का अपमान होगा। उचित तरीका है उसे यह सलाह देना कि उसे कम गलतियां करनी चाहिए। इससे हरभजन का हौसला भी बढ़ेगा। अपनी सफलता पर घमंड नहीं करना चाहिए। घमंड ना करना और समझदारी से काम लेना अच्छे मित्र के लक्षण हैं। मित्रता के लक्षण: सफलता मिलने पर विनम्रता और समझदारी से काम लेना चाहिए। अब हम एक कार्यकलाप करेंगे। आपने अपने मित्र के साथ एक चित्रकला प्रतियोगिता में भाग लिया। आपको इनाम मिला, पर आपके दोस्त को नहीं। आपने उसका मजाक उड़ाए बिना विनम्रता से उससे बात की। क्या आप में से दो छात्र स्वेच्छा से इसका अभिनय करके दिखाएंगे? धन्यवाद, बहुत बढ़िया किया। अब इस उदाहरण पर ध्यान दीजिए। एक प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए आपके दोस्त ने आपकी मनपसंद शर्ट उधार ली है। वह उस शर्ट को लौटाने आपके घर आया। आपकी मां उसके लिए शरबत लेकर आई। तभी आपका छोटा भाई दौड़ते हुए घर में घुसा। उसका हाथ शरबत के ग्लास से टकरा गया और शरबत आपकी शर्ट पर गिर गया। अब आप क्या करेंगे? अपने दोस्त पर गुस्सा करेंगे कि उसने घर पहुंचते ही आपको वह शर्ट क्यों नहीं दी, अफसोस जताएंगे कि आपने उसे वह शर्ट दी ही क्यों थी। आप कहेंगे, कोई बात नहीं, तुमने ये जानबूझकर नहीं किया था, ठीक से धुलने पर दाग चला जाएगा। आप इस बात का बतंगड़ नहीं बनाएंगे और अपने दोस्त को भरोसा दिलाएंगे कि यह दाग छूट जाएगा। अपने आप को कोसना या अपने दोस्त पर गुस्सा करना उचित नहीं है। उससे तो यह लगेगा कि आपको अपने दोस्त से ज्यादा शर्ट की फिक्र है। ऐसी भावना रखने से रिश्ते मजबूत नहीं होते। अच्छा दोस्त वह होता है जो धैर्य रखे और अनजाने में हुई गलतियों को भुला ले। मित्रता के लक्षण: धैर्य रखना और अनजाने में हुई गलतियों को माफ करना। अब हम एक कार्यकलाप करेंगे। लता और गीता दोस्त हैं। गीता ने लता से एक पेन लिया। पेन अटक अटक कर चल रहा था, इसलिए उसने पेन को हिलाया। हिलाते समय पेन उसके हाथ से छूटकर नीचे गिर गया और पेन का निब टूट गया। गीता ने लता से माफी मांगी। क्या आप में से दो छात्र स्वेच्छा से इस दृश्य का अभिनय करके दिखा सकते हैं? आपको अभिनय द्वारा यह दिखाना है कि लता ने क्या जवाब दिया। बहुत अच्छा अभिनय किया, धन्यवाद। आइए अब अगली परिस्थिति पर ध्यान दें। रजिया और सीमा को विज्ञान के एक पाठ में कुछ मुश्किल हो रही है। रजिया ने निशा की नोटबुक ली और पाठ देखकर उसे वापस कर दी। अगले दिन निशा ने रजिया से पूछा कि उसने नोटबुक के पन्नों पर स्याही क्यों लगा दी। सीमा को पता है कि रजिया ने ऐसा कुछ नहीं किया है। अब सीमा को क्या करना चाहिए? उसे इस बात में नहीं पड़ना चाहिए। निशा को समझाना चाहिए कि रजिया ने नोटबुक खराब नहीं की थी। उसे निशा से यह कहना चाहिए, अरे कितनी बुरी बात है, तुम्हारी नोटबुक खराब हो गई।
निशा को समझाना कि यह रजिया की गलती नहीं है सबसे उचित तरीका है। जब कोई मित्र मुसीबत में हो और उसे दोषी ठहराया जा रहा हो तो अपने मित्र का साथ देना चाहिए। ये अच्छी मित्रता की निशानी है। मित्रता के लक्षण: मुसीबत के समय में दोस्त का साथ देना। अब एक और उदाहरण देखिए। हरप्रीत, नीता और तारा अच्छे मित्र हैं। कक्षा में एक समारोह का आयोजन किया गया है जिसके लिए छात्रों को समूहों में बांट दिया गया है। छात्रों को class में सजाने के लिए चार्ट और मॉडल बनाकर लाने हैं। हरप्रीत, नीता और तारा इस बारे में चर्चा कर रहे हैं कि वो क्या बनाकर ला सकते हैं। हरप्रीत को लगता है कि अलग अलग तरह के नक्शे बनाकर लाने चाहिए। नीता को लगता है कि गणित की आकृतियां बनाकर लानी चाहिए। तारा का कहना है कि विज्ञान से संबंधित चार्ट बनाना सबसे उचित होगा। आखिर में वे तारा का सुझाव मान लेते हैं। हरप्रीत फूल और पत्ते इकट्ठे करके लाती है। नीता उनका वर्गीकरण करती है और तारा उनके बारे में टिप्पणी लिखने वाली है। किसी कारणवश तारा के अंगूठे पर चोट आ जाती है और वो टिप्पणी नहीं लिख पाती। अब हरप्रीत और नीता को क्या करना चाहिए? क्या आप में से तीन छात्र स्वेच्छा से आगे आके इस परिस्थिति का अभिनय कर सकते हैं? धन्यवाद। हरप्रीत और नीता को टिप्पणी लिखने में तारा की मदद करनी चाहिए। तारा दूसरे काम कर सकती है जिसमें कुछ लिखने की जरूरत ना पड़े। इस तरह से तीनों अपने बीच ये काम बांट सकते हैं। इससे उनकी मित्रता भी और मजबूत होगी। अगर हरप्रीत और नीता तारा की मदद करने से मना कर दे तो उनकी दोस्ती पर गलत असर पड़ेगा। एक दूसरे के दृष्टिकोण को समझना, मदद करना और सहारा देना, ये सब बातें अच्छी मित्रता की निशानियां हैं। मित्रता के लक्षण: एक दूसरे के दृष्टिकोण को समझना, साथ देना और मदद करना।
हम मित्रता को और गहरा किस तरह बना सकते हैं? मोहिंदर, डेविड और इमरान दोस्त हैं। डेविड स्कूल के बाद कुछ कामों में व्यस्त रहता है, इसलिए वह दोस्तों के साथ ज्यादा समय नहीं बिता पाता। इमरान इस बात को समझता है, इसलिए जब भी मौका मिले वो डेविड के साथ समय बिताता है और दोनों खूब मजे करते हैं। पर मोहिंदर इस बात पर नाराज रहता है कि डेविड उसके साथ ज्यादा समय नहीं बिताता। किसके साथ डेविड का रिश्ता लंबे समय तक बना रहेगा, इमरान के साथ या मोहिंदर के साथ? सही कहा आपने, इमरान और डेविड की दोस्ती लंबे समय तक बनी रहेगी क्योंकि दोनों के बीच अच्छी समझदारी है। उनका रिश्ता काफी हद तक एक जैसा रहेगा और मजबूत भी होगा। मोहिंदर धैर्य से काम नहीं लेता और डेविड पर हक जमाना चाहता है। इससे उनके रिश्ते पर गलत असर पड़ सकता है। जिन रिश्तों में कोई शर्त और अत्यधिक अपेक्षाएं ना हो, वे रिश्ते लंबे समय तक बने रहते हैं। ये बात मित्रता के संबंध में भी कही जा सकती है। अगर तुम मेरे लिए ये काम करोगे तो मैं तुम्हारे लिए वो करूंगा। तुम केवल मेरे मित्र हो सकते हो और किसी के नहीं। तुम्हें अपनी सारी बातें और भावनाएं मेरे साथ बांटनी चाहिए। क्या तुम कभी मेरी बात नहीं सुनोगे? मैं जैसा सोचूं तुम्हें भी वैसा ही सोचना चाहिए। मित्रता में ऐसी बातें कहने का मतलब है कि आपकी मित्रता लेन देन और हक जमाने पर आधारित है। यह दर्शाता है कि आप दूसरों की भावनाओं की कद्र नहीं करते और दूसरों के प्रति आदर नहीं दिखाते। ऐसी बातें करने से मित्रता आगे नहीं बढ़ सकती। सच्ची मित्रता में अच्छी समझ और दूसरों की भावनाओं को समझने की क्षमता होनी चाहिए। मित्रता के लक्षण: समझ और समानुभूति। क्या अब हम सत्र का सार संक्षेप कर लें? मित्रता का मतलब है सुख और दुख में एक दूसरे का साथ देना। मित्रता के लक्षण: एक दूसरे के साथ समय बिताना, एक दूसरे की सच्ची परवाह करना, बुरी आदतों से होने वाले नुकसान के बारे में बताना और बुरी आदत से छुटकारा पाने में मदद करना। जरूरत पूरी करना। एक दूसरे के साथ चीजें बांटना। विश्वास बनाए रखना। मित्रों को सफलता मिले तो उनकी प्रशंसा करना। अपनी नाकामयाबी को समझदारी से स्वीकार करना। मित्रता के लक्षण। सफलता मिलने पर विनम्रता और समझदारी से काम लेना, धैर्य रखना और अनजाने में हुई गलतियों को माफ करना। मुसीबत के समय में दोस्त का साथ देना। एक दूसरे के दृष्टिकोण को समझना, साथ देना और मदद करना। समझ और सहानुभूति। धन्यवाद, आपने सारी बातें बहुत अच्छे तरीके से बताई। क्या हम अपने आप को जांचने के लिए एक कार्यकलाप करें? इससे हमें पता चलेगा कि हम में मित्रता के कितने लक्षण हैं। स्क्रीन पर कुछ परिस्थितियों से जुड़े हुए कथन दिखाए जाएंगे। कथन को समझकर आपको अपने हिसाब से उचित खंड में सही का निशान लगाना है। ठीक है? क्रमांक 1, कथन। एक मित्र की उंगली पर चोट लगी है, इसलिए मैं उसकी नोटबुक में पूरा पाठ लिख दूंगा या लिख दूंगी। क्रमांक 2, मैं अपने दोस्त के साथ अपनी चीजें बांटूंगा या बांटूंगी। क्रमांक 3, मेरे दोस्त को मुझसे ज्यादा अंक मिलने पर मैं उसकी प्रशंसा करूंगा या करूंगी और मुझे उससे ईर्ष्या नहीं होगी।
क्रमांक 4, मैंने अपने दोस्तों के साथ एक प्रतियोगिता में भाग लिया है। अब चाहे सफलता मिले या नाकामयाबी, इससे हमारी दोस्ती पर कोई असर नहीं पड़ेगा। मैं अपने दोस्त की गलतियां उसे बताऊंगा या बताऊंगी, पर मैं उनसे दूर नहीं भागूंगा या भागूंगी। अगर मेरे दोस्त की राय मुझसे अलग हो तो मैं बुरा नहीं मानूंगा या मानूंगी। मैं अपने दोस्त की व्यक्तिगत बातें दूसरों को नहीं बताऊंगा या बताऊंगी। मैं हर मुसीबत में अपने दोस्त का साथ दूंगा या दूंगी। क्या आप अगले सत्र में आने से पहले ये कार्य पूरा करके लाएंगे? तब तक के लिए अलविदा। नमस्ते छात्रों, आपका फिर से स्वागत है। मुझे यकीन है कि आपने गृह कार्य पूरा कर लिया होगा। क्या हम जवाब जांच लें? उत्तर विराम। अगर आपने सभी कथनों के लिए हमेशा पर निशान लगाया है तो इसका मतलब है कि आप में वो सारे गुण हैं जो एक अच्छे मित्र में होने चाहिए। आपके बहुत से मित्र बनेंगे। अगर आपके 5 से अधिक कथनों के लिए कभी नहीं पर निशान लगाया है तो इसका मतलब है कि आपको अपने मित्रता के लक्षणों को बढ़ावा देने की जरूरत है। आपको अच्छे मित्र बनाने में समय लगेगा। अगर आपने 5 से अधिक कथनों के लिए कभी-कभी पर निशान लगाया है तो थोड़ी और कोशिश करने से आप में एक अच्छे मित्र के सारे गुण आ सकते हैं।
इस कार्यकलाप द्वारा आप समझ गए होंगे कि आप में मित्रता के कितने गुण हैं। आप इस जानकारी को अपने पास रख सकते हैं, इससे दूसरों के साथ बांटने की जरूरत नहीं है। तो क्या अब हम अगले सत्र पर चलें?
नए आइडियाज और इनोवेशन को आगे बढ़ाने का दुनिया का सबसे बड़ा मंच है इंस्पायर अवार्ड्स मानक।
जहां कक्षा 6 से 10 तक के छात्र साइंस और टेक्नोलॉजी से संबंधित अपने आइडियाज और इनोवेशन को देश दुनिया तक पहुंचाने का मौका पा सकते हैं। स्कूल के माध्यम से जल्द से जल्द अपने आइडिया को इंस्पायर अवार्ड मानक के वेब पोर्टल पर जमा करवाएं और अपने इनोवेटिव यात्रा की शुरुआत करें। ये करेगा आपके सपनों को साकार और एक नए नवसर्जक भारत का निर्माण। इंस्पायर अवार्ड्स मानक, इंस्पायरिंग इनोवेटर्स ऑफ टुमारो। ज्यादा जानकारी के लिए www.inspireawards-bst.gov.in पर जाएं।
संजय गांधी जैविक उद्यान के जू आउटरीच प्रोग्राम के तहत आज चिंपैंजी एनक्लोजर के बारे में जानेंगे। चिंपैंजी मानव, गोरिल्ला और ओरांगुटान की तरह होमिनिडे परिवार का सदस्य है, जो लगभग 60 लाख वर्ष पूर्व मानव विकास की प्रक्रिया से अलग हो गया था। वर्तमान में चिंपैंजी की दो प्रजातियां हैं। एक प्रजाति का नाम है पैन पैनिस्कस, जो एक आम चिंपैंजी है, और दूसरी प्रजाति का नाम है बोनोबो, जो कांगो के जंगल में रहता है। चिंपैंजी, जिसे आम बोलचाल की भाषा में कभी-कभी चिंप भी कहा जाता है, बोनोबो, गोरिल्ला, मानव और ओरांगुटान के साथ होमिनिडे परिवार के सदस्य हैं।
आम नर चिंपैंजी की ऊंचाई खड़े होने पर 5.6 फीट तक होती है और इसका वजन अधिक से अधिक 70 किलोग्राम होता है। मादा चिंपैंजी नर चिंपैंजी से कुछ छोटी होती है। आम चिंपैंजी के लंबे हाथ फैलाए जाने पर शरीर की ऊंचाई से अधिक से अधिक 1.5 गुना अधिक होते हैं और चिंपैंजी के हाथ इसके पैरों से लंबे होते हैं। ये अपने लंबे शक्तिशाली हाथों का इस्तेमाल पेड़ों पर चढ़ने के लिए करती है। जमीन पर चिंपैंजी आम तौर पर अपने सभी चारों हाथ पैरों पर अपनी उंगलियों की गांठों का इस्तेमाल करते हुए चलते हैं और सहारे के लिए हाथों को भींच कर रखते हैं। इसकी खाल काली होती है। चेहरे, उंगलियां, हाथ की हथेलियां और पैर के तलवे बाल रहित होते हैं और चिंप के पास पूंछ नहीं होती है।
जैसा कि हम जानते हैं कि चिंपांजी नेचुरली इंडिया में नहीं पाए जाते हैं, ये मूलतः अफ्रीका में ही पाए जाते हैं, कुछ अफ्रीकन में, और ये भी क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं। पटना चिड़ियाघर में काफ़ी आकर्षण का केंद्र है और ये 2013 में ये एक नर और एक मादा चिंपांजी को नंदनकानन जू से लाया गया था और ये अभी लगभग 10 साल के, 8 से 10 साल इनकी उम्र हो गई है। और इनका नाम जो मेल है उसका नाम कार्तिक है और फीमेल का नाम सुभद्रा है। कम जू में ही इंडिया में चिंपांजी हैं और इसके लिए हमें बहुत सारी तैयारी करनी पड़ती है। इनके खाने का, इनका डाइट का, सब कुछ का विशेष ख्याल रखा जाता है। सर्दी तथा गर्मी में इनका डाइट विशेषकर चेंज होता जाता है उसी के हिसाब से। और जो मैच्योरिटी है इनमें 8 से 10 साल में ये मैच्योर हो जाते हैं और इनका एवरेज जो लाइफ स्पैन है वो 40 साल तक होता है।
चिंपैंजी अनेक नर और मादा वाले सामाजिक समूहों में रहते हैं, जिन्हें समुदाय कहा जाता है। समुदाय के भीतर एक निश्चित सामाजिक पदानुक्रम होते हैं जो एक सदस्य की सामाजिक स्थिति और दूसरों पर उसके प्रभाव से निर्धारित होता है। चिंपैंजी मनुष्य के गैर शाब्दिक संवाद की तरह स्वरों के उच्चारण, हाथ के इशारों और चेहरे के हाव भाव के प्रयोग से आपस में संवाद करते हैं।
आम वयस्क चिंपैंजी, विशेष रूप से नर, बहुत ही आक्रामक हो सकते हैं और ये अपने क्षेत्र के प्रति अति संवेदनशील होते हैं।
तो आशा करती हूँ बच्चों, आज के episode में आपने जरूर कुछ नया सीखा होगा। तो घर पर रहें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें। मिलते हैं अगले episode में। बाय बाय बच्चों।